परम प्रेममय श्री THAKUR ji के श्री चरणों में मेरा कोटि कोटि प्रणाम। जगदीश्वरी जगपालिनी Purushottam अर्धांगिनी प्रणाम तुम्हें नारायणी। परम पूज्यपाद पितृदेव श्री श्री वरदा के श्री चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। आचार्य देव के श्री चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। यहाँ उपस्थित सभी मातृमंडली, पंजाधारी दादा, छोटे छोटे बच्चों को मेरा यथा एक स्थान पर आनंदित भक्ति भरा प्रेम भरा जय गुरु। सबसे पहले तो मैं सभी को इस मंच के माध्यम से सभी को महाशिवरात्रि की शुभकामनाएं देना चाहती हूँ। सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। और आज जैसा शिवरात्रि का दिन है, शंकर जी का दिन है, और, और हम लोग आज इस मंच में आप लोगों ने मुझे ये इस सुंदर दिन में सुंदर अवसर दिया, इसके लिए मैं आपका तहे दिल से आभार व्यक्त करती हूँ। THAKUR ji कहते हैं ना, गुरु हरि अनंत हरि कथा अनंता, करता करत न होत है गुरु करे सब होई, सात खंड नौ दीप में गुरु से बड़ा ना कोई। चूंकि आज शिवरात्रि का महापर्व है, इस पर्व को मैं THAKUR ji के साथ जोड़ के मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी कि कैसे THAKUR ji ही शिव हैं, कैसे हम माने कि THAKUR ji Shiv है। अब लोग कहेंगे कि कैसे हम मान ले कि आपके THAKUR ji ही शिव हैं। जी हाँ, हम लोग ये मानते हैं, हम लोग ये समझते हैं, क्योंकि ये हम लोगों की अनुभूति है। जिसको ये अनुभूति नहीं है वो नहीं मान पाएगा। एक बार की बात है, जो देवघर बैद्यनाथ धाम के जो पंडा जी हैं, थे पहले THAKUR ji के समय, वो प्राय रोज THAKUR ji के दरबार में आते थे और THAKUR ji को वहाँ का जो बाबा बैद्यनाथ का जो नीर है, चरणामृत, THAKUR ji को देते थे। तो ऐसे ही एक दिन पंडा जी जब आए THAKUR ji के पास, THAKUR ji को उन्होंने कहा ओम श्री बैद्यनाथ। THAKUR ji ने उनको कहा जय गुरु। THAKUR ji ने वो नीर ग्रहण किया, वो जो चरणामृत था ग्रहण किया और अपना हाथ वाथ धोए और उक्त पंडा जी को कहते हैं कि तुम लोग बैद्यनाथ से नहीं जुड़े हो, इसलिए जय श्री बैद्यनाथ कहते हो, और मैं गुरु से जुड़ा हूँ, गुरु से जुड़ा रहने के कारण मैं जय गुरु बोलता हूँ। तो THAKUR ji इशारा कर रहे हैं, बिना गुरु के हम ब्रह्मा विष्णु महेश तो कहते हैं, सुबह सुबह ही प्रार्थना करते हैं, गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवा महेश्वर गुरु साक्षात परम ब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः। ये कहते तो हैं, रोज कहते हैं, ये नित्य प्रतिदिन कहते हैं, लेकिन जब बात आती है गुरु करने की तो हम सीधे चाहते हैं कि हम ब्रह्मा विष्णु महेश के पास चले जाएं। इतना भी नहीं समझ पाते हैं कि इनके पास पहुंचने के लिए गुरु ही प्रथम सीढ़ी है। ऐसा एक छोटा सा उदाहरण है, ऐसे अपने नित्य जीवन में ही मैं उदाहरण देती हूँ कि अगर कोई भी मिनिस्टर मिनिस्टर को तो छोड़िए, कोई स्कूल के प्रिंसिपल चाहे कहीं भी कोई अधिकारी से जब मिलने जाते हैं तो क्या हम सीधे उनके रूम तक पहुँच जाते हैं? ऐसा तो नहीं हो पाता है। प्रिंसिपल से मिलने जाइए तो पहले चपरासी से मिलिए, उसी तरह हॉस्पिटल में मिलने जाइए तो पहले कंपाउंडर से मिलिए, मिनिस्टर से मिलने जाइए तो पहले पीए से मिलिए। हम मोदी जी से जब प्रधानमंत्री से मिलने जाते हैं तो उनके जो सेक्रेटरी रहते हैं उनसे मिलना होता है। तो गु, गुरु भगवान क्या इतने सस्ते हैं कि हम पहली सीढ़ी चढ़े ही नहीं और आखिरी सीढ़ी पार कर गए? ऐसा नहीं होता है। गुरु ही प्रथम सीढ़ी है भगवान तक पहुंचने के लिए। इसको हम लोग समझते, बोलते तो हैं लेकिन समझने के समय भटक जाते हैं। हम लोग जो हमारी राह जो है, जिस पथ पर हम निकलते हैं खोज करने के लिए ब्रह्मा विष्णु महेश को, वहाँ खोज नहीं पाते हैं और हम राह भटक जाते हैं। इसलिए THAKUR ji कहते हैं, गुरु की पूजा किए बिना ना होती किसी देव की पूजा। गुरु की पूजा किए बिना ना होती किसी देव की पूजा। सभी देवों का सिद्धि आसन गुरु किंतु उनकी ध्वजा। अगर ये बात नहीं होती, ये बात सत्य नहीं होती, तो हमारे इतिहास के पन्नों को पलट कर देख लीजिए कि तमाम गुरुओं ने अपने शिष्य को कहाँ से कहाँ पहुँच, पहुँचा दिया। क्यों? लेकिन उनके विश्वास में गाढ़त्व जरूरी है। अब शिवाजी को ही देखिए, गुरु रामदास को गद्दी पे बैठाया और शिवाजी राज किए। सब शिवाजी ने तो अपने गुरु रामदास को अपना पूरा राजपाट सौंप दिया। जब भिक्षांदेही करने आए तो शिवाजी ने एक कागज का टुकड़ा उनके भिक्षा पात्र में डाला। गुरु जी को, गुरु जी चौके बोले, ये क्या है? खोल के देखा तो समस्त राजपाट ही दे दिया था। और गुरु शिष्य परंपरा में और देखिए, न जाने कितने हमारे इतिहास के पन्ने ऐसे हैं जिसमें गुरु शिष्य हमारे भगवान रामचंद्र रामचंद्र को भगवान थे, उनको गुरु की क्या आवश्यकता थी? कोई आवश्यकता नहीं थी, वो तो खुद ही भगवान थे। लेकिन उन्होंने भी दो गुरु किए, विश्वामित्र और वाल्मीकि को। और हमारे जो श्री कृष्ण भगवान हैं, जो हमारे सारे Purushottam की बातें कर रही हूँ, श्री कृष्ण की बात कर रही हूँ, तो उनके गुरु भी थे, गुरु संदीपनी। तो इनको गुरु करने की क्या ज़रूरत है? इसलिए कहते करता करत ना होत है, गुरु करे सब होई, सात खंड नौ दीप में गुरु से बड़ा ना कोई, बाल न बाका करी सके जो जग बैरी होई। कहते हैं ना कि कितना भी कष्ट आए, कितना भी दुख आए, अगर गुरु रहते हैं तो हमारा कोई बाल तक छू नहीं सकता है। इसलिए गुरु के जीवन में यही आवश्यकता है, बहुत आवश्यकता है। शंकर जी की बात मैं कह रही हूँ, शंकर जी को त्रिपुरारी कहा जाता है, लेकिन कभी आप शंकर के भक्तों को शंकर के मंदिर में जाके आप कभी पूछिएगा, किसी से भी पूछिएगा कि आप लोग जो त्रिपुरारी बोलते हैं इसका अर्थ क्या आप लोग जानते हैं? त्रिपुरारी का अर्थ क्या आप लोग समझते हैं? मैं कई बार पूछती हूँ।
THAKUR ji को पकड़ के चलने का मतलब है कि सिर्फ ठाकुर में ही नहीं, हमको सर्वत्र सब देवी देवताओं का ज्ञान होना चाहिए, सबकी जानकारी होनी चाहिए। जिस तरह हम लोग जो बहुत ढोंगी करते हैं कि हम चरणामृत नहीं लेंगे, हम ये नहीं पिएंगे, हम तो ऐसे गुरु भक्त हैं, ऐसा नहीं है। THAKUR ji ने पंडा जी का चरणामृत पिया और THAKUR ji हमको सब करके दिखा गए हैं। तो ऐसे बहुत सारे गुरु भक्त हैं। तो मैं यही कह रही थी कि अगर शंकर जी की त्रिपुरारी कहते हैं शंकर जी को, तो क्यों कहते हैं? ये प्रश्न मैं बहुत अक्सर ही अपने सत्संग में भी, जैसे बहुत सारे मैं देखती हूँ कि अगर ठीक है कोई भगवान की पूजा, जिसकी भी पूजा कीजिए, पुस्तक बनकर पुस्तक मत बने रहिए। उसके THAKUR ji ने कहा है ना सत्य अनुसरण में, उसके एसेंस और सार को जानने समझने की कोशिश करेंगे तभी हमको सब बातें समझ में आएगी। त्रिपुरारी त्रिपुरारी कहते हैं, हम लोग कितना ना जाने कितनी बात उपनाम से पुकारते हैं, लेकिन त्रिपुरारी का अर्थ नहीं समझ पाते हैं, क्योंकि हम शंकर जी की पूजा सिर्फ ऊपरी दिखावा करते हैं। कहते हैं ना कि समय गंवाया पथ खोजन को, अनुष्ठान का आडंबर, अनुष्ठान ही पाया हमने, पथ गया चूल्हे बाहर। और अनुष्ठान हम लोग करते रहते हैं और हम लोग जिस पथ के लिए निकले हैं वो पथ ही चूल्हे में चला जाता है। तो त्रिपुरारी का अर्थ मैं यहाँ बताऊं, मैं देखी हूँ, मैं पढ़ी हूँ। त्रिपुरारी का अर्थ है त्रिगुण अवगुणों के हर्ता। त्रिगुण अवगुणों को कौन हरता है? काम, क्रोध, लोभ। ये जिसको हरता है उसी को त्रिपुरारी कहा जाता है। और शंकर इसके साक्षात उदाहरण है। ऐसा उदाहरण है कि मैं इसको आपको और उदाहरण से भी समझाऊंगी कि कैसे वो त्रिपुरारी हैं, कैसे वो संसार के मालिक हैं। शंकर जी के दरबार को तो आपने फोटो में देखा ही होगा, मैं भी देखी हूँ। शंकर जी के दरबार में आप मन ही मन सोचिए कि कौन-कौन रहते हैं। शंकर जी के दरबार में अक्सर फोटो में दिखता है नंदी गाय बैठे रहते हैं, सांप है, मोर है, चूहा है, न जाने कितने सारे प्राणी बैठे रहते हैं शंकर जी के पास। लेकिन आप ये गौर करेंगे, चाहे कभी पढ़े होंगे चाहे सुने होंगे, कि कोई भी प्राणी किसी को भी नहीं खाता है, सब एक दूसरे को, सभी हिंसक प्राणी हैं और एक दूसरे को खाते हैं। मोर जो है सांप को खा जाएगा, शेर नंदी गाय को खा जाएगा, चूहा को तो कोई भी खा जाएगा, लेकिन शंकर जी का दरबार एक ऐसा उदाहरण है जहां सभी हिंसक प्राणी होते हुए भी कोई किसी को नहीं छूता है, कोई किसी को नहीं खाता है, कोई किसी से दुर्व्यवहार नहीं करता है। यही तो हमको सीखना है। शिवरात्रि का सही मायने में अर्थ यही है कि हमको यही सीखना है कि कैसे हम एक जगह रह के हिंसा, हिंसात्मक हमारा वैशिष्ट्य रहते हुए भी हम कितने सुंदर ढंग से रह सकते हैं। ये उनके दरबार का एक साक्षात उदाहरण है।
कि कितने सुंदर ढंग से सभी प्राणी न कोई किसी को भी नहीं छूता है, क्योंकि वो शंकर जी की असली बातों को जानते हैं, शंकर जी को समझते हैं, शंकर जी को जानते हैं। हम लोग सिर्फ शंकर जी का नाम जानते हैं, लेकिन उनके दरबार में उन्होंने क्या-क्या कहा है। आजकल की युवा पीढ़ी शंकर जी का भांग खा लेंगे, शंकर जी का धतूरा नहीं खाएंगे। जानते हैं कि और कहेंगे कि आप भांग क्यों खाते हो, तो शंकर जी का ये शंकर जी खाते थे। ये नहीं जानते हैं कि शंकर जी तो विष भी पीते थे। विष पचाने की शक्ति सिर्फ और सिर्फ शंकर जी में थी, लेकिन हम और आप विष नहीं पी सकते हैं। भांग खा के ऐसे ही नाच सकते हैं, लेकिन विष पीना सिर्फ और सिर्फ शंकर जी पी सकते हैं, भगवान ही पी सकते हैं, Purushottam ही पी सकते हैं। और हम लोग जो ये करते हैं, इनके नक्शे कदम पर नहीं, उनके जो वो दिखा के गए हैं कि कैसे हम भांग, जो हमारी हमको अच्छा लगता है उस चीज़ को अपनाते हैं, जो अच्छा जो हम नहीं कर पाते हैं उसको हम जाने देते हैं। भांग खा लेते हैं, लेकिन विष पान हमारे वश की बात नहीं है। क्यों नहीं वश की बात है? जब आप शंकर जी के उपासक हो, शंकर जी को देख के आप भांग धतूरा लेते हो, क्या विष नहीं ले सकते हो? तो हम लोग पुस्तक बनकर पुस्तक ही बने हुए हैं, उसके एसेंस और सार को समझने की कोशिश नहीं कर रहे थे। एक बार THAKUR ji से भी किसी ने पूछा, THAKUR ji को भी ज्ञान देने वालों की कमी नहीं थी, किसी ने THAKUR ji से पूछा, आप तो खुद गुरु कहते हो अपने आप को, THAKUR ji ने कभी कहा भी नहीं कि मैं गुरु हूँ, मैं Purushottam हूँ, मैं भगवान हूँ, मैं राम हूँ, कृष्ण हूँ, कभी THAKUR ji ने अपने मुंह से नहीं कहा। लेकिन कुछ ऐसे लोग थे जो THAKUR ji से पूछे कि अब गुड़गुड़ा पीते हैं, आपको समझ में नहीं आता है कि ये गुड़गुड़ा कितना नुकसान करता है? तो THAKUR ji मुस्कुराए, बोले मेरा गुड़गुड़ा पीने का जो स्टाइल है, THAKUR ji को देख के बहुत लोग गुड़गुड़ा पीने लग गए कि हमारे THAKUR ji P रहे हैं, हम भी गुड़गुड़ा पियेंगे। फिर THAKUR ji ने उनको बताया पी के कि हम जो इसका जो धुआं है वो अंदर नहीं लेते हैं, सिर्फ गुड़गुड़ गुड़गुड़ आवाज़ करती है, वो आवाज़ मुझे पसंद है, लेकिन उसके जहर को हम नहीं अंदर लेते हैं, वो बाहर ही निकालते हैं। लेकिन हम लोग बस THAKUR ji को पीते देख लिए, बस मुझे भी पीना है। कैसे THAKUR ji अपने आप को उसे सुरक्षित रखते थे, इसका हमको ज्ञान नहीं है, क्योंकि हम ढोंगी हैं, हम बातें बत करना जानते हैं, लेकिन जो असली चीज़ है वो हम नहीं जानते हैं। एक बार की बात है, आज तो चूँकि शिवरात्रि का महापर्व है तो मैं इससे संबंधित ही कुछ THAKUR ji की घटनाओं को आप लोगों के समक्ष बताना चाहूँगी। एक वैकुंठ दादा हुआ करते थे, स्वर्गीय वैकुंठ दा, जो देवघर बहुत बड़े खनिज, बहुत बड़े खदान के मालिक थे हजारीबाग के, वो देवघर आ गए THAKUR ji की शरण में। और उनकी जो पत्नी थी सुशीला देवी, वो शिव जी की अनन्य भक्त थी। बहुत ज़्यादा आए दिन उनका बैद्यनाथ धाम में जल जल डालने के लिए वो बैद्यनाथ धाम जाया करती थी। और जब जब वो बैद्यनाथ धाम जाती थी तो जब भी जल ढारती थी शंकर जी को, तो THAKUR ji का एक रूप का उनको अक्सर दर्शन होता था। लेकिन इसके बावजूद भी उनको विश्वास नहीं था। जल शंकर भगवान को चढ़ाती थी, दर्शन THAKUR ji का होता था, लेकिन उनको THAKUR ji पर विश्वास नहीं था। कहते हैं ना, चिराग तले अंधेरा होता है, वैसे ही वो थी। और वो अपने पति को अक्सर कहती थी कि मैं जब भी जल डालने जाती हूँ ना, तो मुझे THAKUR ji का इस रूप का दर्शन होता है। तो बैकुंठ दा बोले, अच्छा इस रूप का दर्शन होता है तो तुम क्यों जाती हो, तुम THAKUR ji के ही पूजा करो। तो उनके पति को ये पसंद नहीं आता था कि सुशीला देवी जाती हैं और THAKUR ji का, THAKUR ji को नहीं जल, THAKUR ji को नहीं मान के वो विश्वनाथ, वो वैद्यनाथ को चली जाती हैं। तो ऐसे ही चलता रहा सिलसिला, चलता रहा चलता रहा। एक बार की बात है, THAKUR ji Dumka में गए थे, दुमका में बैठे थे मुखर्जी पार्क में। ठाकुर अक्सर दुमका जाया करते थे, इसलिए दुमका में अक्सर उत्सव को बहुत महत्व दिया जाता है, दुमका के मंदिर को बहुत महत्व दिया जाता है। दुमका में अभी ऑनलाइन जब होता था, कई बार मुझे पूजनीय बिंकी दादा मातृ सम्मेलन के लिए मेरे से वीडियो भी मंगवाते थे और वो वीडियो चलाया जाता था। कुछ माँ लोगों को जो बोलती थी, उनका चार पांच माओं का मातृ सम्मेलन में वीडियो चलाया जाता था। उस पर दुमका वाले उत्सव में विशेष ध्यान दिया जाता था, जो देवघर से महज चालीस पैंतालीस किलोमीटर की दूरी पर है। लेकिन चूंकि THAKUR ji के समय में वैसा साधन नहीं था जिस समय अभी साधन है। अब तो दुमका में से ट्रेन भी चलने लगी, बस भी बहुत जल्दी जल्दी मिलती है और कई तरह का साधन है। उस समय ये साधन नहीं था। THAKUR ji Mukherjee park में बैठे थे, शिवरात्रि का दिन था, सुशीला माँ भी गई हुई थी। सुशीला माँ से THAKUR ji ने पूछा कि आप लोगों ने खाया पिया? तो सुशीला माँ बोली, नहीं नहीं, आज हम लोग का शिवरात्रि का व्रत है। आज हम लोगों ने, एक बगल में शांति माँ भी थी जो दुमका की ही थी, उन्होंने कहा नहीं नहीं, हम दोनों ने शिवरात्रि बहुत गर्व से कह रही थी कि जैसे लग रहा है कि बहुत बड़ा चीज वो करने जा रही हैं, मेरा तो आज शिवरात्रि का व्रत है, हम लोग तो जब तक शंकर जी को, शंकर जी को जल नहीं डालेंगे तब तक हम लोग ये व्रत नहीं खोलेंगे। वो शांति माँ भी दिल्ली से आई थी, दुमका में THAKUR ji थे तो वहीं दर्शन करने गई थी। चूंकि बिहार का पूरे मतलब भारत का और बिहार और झारखंड का तो स्पेशली महातीर्थ हमारे शंकर भगवान का मंदिर को लोग मानते हैं।
तो वहाँ पे लोग जल डालने ज़रूर जाते हैं। तो THAKUR ji बोले अच्छा जब तक तुम लोग जल नहीं डालोगी तब तक तुम लोग खाओगी नहीं? तो बोले नहीं, हम लोग जल नहीं डालेंगे तो खाएंगे नहीं। THAKUR ji तो बोले ठीक है, कोई साधन तो है नहीं, मैं देवघर खबर भिजवाता हूँ, वहाँ से कोई गाड़ी मंगवाता हूँ। THAKUR ji देखिए कभी भी नहीं अपने को Purushottam या भगवान बोलते थे, कभी नहीं। THAKUR ji ने उनकी ताल में ताल मिलाई शांति माँ सुशीला माँ का कि अच्छा हम देवघर में खबर कर रहे हैं, वहाँ से कोई अगर गाड़ी आ पाती है तो आप लोगों को हम बंदोबस्त करते हैं कि कैसे आप लोग पहुँचेंगी दुमका। माँ लोग बहुत खुश हुई, THAKUR ji व्यवस्था करने लगे। THAKUR ji व्यवस्था कर भी दिए थे, लेकिन एक व्यवधान आया बीच में कि वो गाड़ी जो देवघर से चली थी शांति माँ और सुशीला माँ को ले जाने के लिए, किसी कारणवश समय से नहीं पहुंच पा रही थी और यहाँ पर समय बीतता जा रहा था, समय बीतता जा रहा था और उसके बाद जल ढारना बंद हो जाता। बहुत चिंतित थी माँ लोग कि क्या करे नहीं करे। देखिए THAKUR ji अपने भक्तों को कभी दुखी नहीं देखना चाहते हैं, हैं? और कहते हैं ना, झंझट तूफान जितना भी आए मन में रखना जोर, माथे पे तेरे दयाल ठाकुर क्या चिंता तेरी ओर। ये हम लोगों के लिए है, लेकिन हम लोग इसको झंझट तूफान में, हम लोग तूफान में डगमगाने लगते हैं, झंझट में दुखी हो जाते हैं। ये नहीं जानते हैं कि Purushottam हमारे साथ है, हम Purushottam की शरण में हैं। हम लोग झंझट तूफान तो आएगा ही आएगा, लेकिन हम लोग उससे बच जाएंगे, उससे निकल जाएंगे। जिस तरह कोरोना काल में हम लोग THAKUR ji की नैया पे सवार थे, तो हम लोग उस नैया से सब लोग भवसागर पार कर गए। कोई भी कोई कोई हमारे अपने चले गए, इसका हम सबको दुख है, लेकिन उसके बाद कोरोना काल में कितना मिला कि आप लोगों से परिचय हुआ, मंच एक हुआ, और पूरा विश्व का जो ये सत्संग का एक छत है, सभी एक छत के नीचे आ गए। इस छत के नीचे ना हिंदू है, ना मुसलमान है, ना सिख है, ना ईसाई है, ना बौद्ध है, ना कुछ भी नहीं है। इस छत के नीचे सिर्फ हमारी एक ही जात है, वो है सत्संगी की जात। हम कौन है? आपस में सत्संगी भाई बहन है, बस एक ही हमारी जाति है सत्संगी की। तो ऐसे ही सुशीला माँ और शांति देवी जब गाड़ी नहीं आ पाई किसी कारणवश, तो सुशीला और शांति देवी के मुखारबिंद पे, मुख पे THAKUR ji को दुख झलक रहा था। तो THAKUR ji अंत में उनसे यही कहते हैं, ऐसा क्या तुम लोग नहीं कर सकती हो? तुम लोग मेरे हाथ में फूल बेल पत्र दे दो, तुम लोग मेरे हाथ में सब कुछ दे दो। सब कुछ सुशीला माँ और वो लोग सब दे दिए THAKUR ji के हाथ में। उसके बाद THAKUR ji ये भी कह रहे हैं, अभी जल क्यों रखी हो, ये भी मेरे हाथ पे डाल दो।
जब सुशीला माँ जल डालने लगी हाथों में THAKUR ji के, और तो वो वही दर्श, रूप का दर्शन की जो वो जब वैद्यनाथ में जब बाबा भोलेनाथ को जल ढारती थी तो जो रूप THAKUR ji का दिखता था उसी रूप का उन्होंने वहाँ दर्शन किया। THAKUR ji के शरणागत हुई, THAKUR ji के चरणों में गिर गई और समझ पाई कि यही Purushottam है जिसको हम पकड़े हैं। बार बार वो सपने में आके बार बार दर्शन देके हम लोगों को समझाने की कोशिश करते हैं, लेकिन हम लोग जो हैं, हम लोगों के जो आँखों में एक हल्की परत लगी है, हमारे दिमाग में एक हल्का सा एक पर्दा है जो हटने का नाम ही नहीं लेता है। वो जैसे ही हटेगा तो Purushottam हमें दिख जाएंगे। तो ऐसी सुशीला माँ ने Purushottam का दर्शन किया और उस दिन के बाद से मैं भी उनको बहुत करीब से देखी हूँ। आज भी उनकी, वो अब है नहीं दोनों पति पत्नी, पर उनका ये जो बातें हैं ये इतिहास बन गया है और हम लोग इसको इस आईने से देख पाते हैं कि हमारे THAKUR ji ही भोलेनाथ हैं, हमारे THAKUR ji ही शंकर भगवान हैं, हमारे THAKUR ji का स्थान ही महातीर्थों में तीर्थ है। Purushottam माते जिस क्षण होती सभी गुरुओं की सार्थता, उनको धरने से नहीं होती गुरु त्याग की क्षुण्ण व्यथा। हम लोग सोचते हैं, हम लोग जानते हैं कि आजकल देखिए एक धाम के, का बहुत जोर शोर से प्रचार प्रसार हो रहा है। मैं एक माँ, एक यहाँ रूबी माँ करके है, बहुत एकनिष्ठ माँ है, वो खुद तो एकनिष्ठ है लेकिन अपने पति को नहीं कर पाई एकनिष्ठ, और उनके पति जो है भटकाव में रहते हैं। एक दिन बहुत दिनों बाद उनका फ़ोन आया मेरे पास, दो तीन सालों बाद, कहने लगी ममता माँ आपके पास समय है? मैं बोली बिल्कुल समय ही समय है मेरे पास, आप बोलिए समय निकाल लेंगे हम। तो वो कहने लगी माँ मेरे पति को तो बिल्कुल भी THAKUR ji पर विश्वास नहीं है, पहले तो वो कहाँ जाते थे, अब वो बा, बा, अब वो बालाजी, वो आजकल बागेश्वर महाराज का जो खूब चर्चा है वहाँ जा रहे हैं, वहाँ जाएंगे। तो मैंने यही, फिर वो कहने लगी, हम मैं बोली कि आपको क्या लगता है, आपको THAKUR ji पे विश्वास है ना? तो उन्होंने कहा कि मुझे THAKUR ji पर इतना विश्वास है, मैंने देखा है, मैं देखती हूँ, समझती हूँ कि कितने बाबा आ गए, न जाने मैं अभी इस समय चालीस वर्ष की अवस्था है मेरी, मैंने कितने बाबा को आते जाते देखा, लेकिन THAKUR ji जो है हमारे एक सौ पैंतीस वर्ष का समय चल रहा है, वो बिल्कुल उसी तरह स्तंभ की तरह खड़े हैं, ना बहुत तेज बाढ़ की तरह आए, ना आंधी की तरह चले गए, उसी तरह एकनिष्ठ THAKUR ji के परिवार के लोग, आचार्य देव वैसे ही बैठे हैं, ना वो किसी बाढ़ का इंतजार करते हैं, ना आंधी का इंतजार करते हैं, वो वैसे के वैसे तटस्थ है। और सारे बाबा लोग आंधी की तरह आए और बाढ़ की तरह बह गए। ये होती है THAKUR ji को पहचानने की बात, ये होती है THAKUR ji को समझने की बात। लेकिन हम लोग दिग्भ्रमित, दिशा भ्रमित हो जाते हैं।
अपनी दीदी वाला बात।
एक बार मेरी दीदी की ही घटना मैं बताना चाहूँगी, समय कम है, जल्दी जल्दी मैं बताना चाहूँगी। मेरे जीजा जी, मेरी दीदी, देखिए हम तो एक ऋत्विक परिवार से हैं, मेरे पिताजी ऋत्विक, मेरे दोनों भैया ऋत्विक, मेरे पति ऋत्विक, पति बाद में ऋत्विक बने। लेकिन मेरी दीदी जो एक सुस्तैनी परिवार में वो रही, पली बढ़ी और मेरे पापा एक ऋत्विक, उनकी शादी हुई अदीक्षित घर में। मेरे जीजा जी बिल्कुल THAKUR ji को मानते नहीं थे, वो भी दिग्भ्रमित थे। कहते हैं ना कि इधर उधर इधर उधर दिन भर ये देवी ये देवता, वहाँ देवी तो वहाँ जाना वहाँ जाना, पंडित पंडा अंगूठी ताबीज यही सब करते रहे। और दीदी घर में मांस मछली उनके घर बहुत चलता था, दीदी लेकिन बनाती थी और खिलाती थी। आचार्य देव हमारे यही कहते हैं कि तुम जैसे भी हो, जिस तरह भी हो, उसी तरह रहो। ये नहीं कि मैं नहीं खाती हूँ, मैं नहीं बना पाऊंगी, ऐसा जो करता है। देखिए हम लोग भी नहीं खाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि एक प्लेट, एक अगर टेबल है उस पर कोई माछ खा, मछली खा रहा है, मांस खा रहा है, वो खाए, वो अपना भोजन कर रहा है और हम अपना भोजन कर रहे हैं। तो इस तरह दिशा भ्रमित नहीं होनी चाहिए। मैंने आचार्य देव को नज़दीक से खूब देखा है, उनका एक दोस्त उसको बगल में बैठा के मांस खिला रहे थे और खुद दाल चावल खा रहे थे। तो ऐसा होता है, ऐसे प्रत्येक सत्संगी को जो सही में THAKUR ji को मानता है ऐसा ही होना चाहिए। मेरे जीजा जी वैसे ही दिशा भ्रमित थे, इधर उधर इधर उधर पंडित पंडा खूब कर रहे थे। एक दिन की बात है, मेरी दीदी का लेकिन इष्टवृत्ति समय से लगा देते थे, दीदी को मना नहीं करते थे। लेकिन दीदी पता नहीं जाजन कर पाई कि नहीं कर पाई, लेकिन पति को दीक्षा नहीं दिला पाई। बीस वर्ष बीत गया। एक दिन की बात है, मेरे दीदी को भी वो अंगूठी ला के देते थे पहनने के लिए, तो मेरी दीदी उनको खुश करने के लिए पहनती थी, लेकिन उतार भी देती थी। एक दिन एक पंडा जी के घर दीदी को ले गए, बोले ये हमारा जो है, जिया जी के बीच में एक गवर्नमेंट जॉब थी, वो किसी कारणवश चली गई थी, केस लगा था, तो वो भटक रहे थे, भटकाव था, लेकिन वो मानने को तैयार नहीं थे कि THAKUR ji Purushottam है। एक बार की घटना है, जब वो दीदी को किसी पंडित के यहाँ ले गए, तो घर में प्रवेश करते ही THAKUR ji का बहुत बड़ा फोटो, बहुत पहुंचे हुए पंडित थे वे, वो THAKUR ji का बहुत बड़ा फोटो लगा था। तो मेरी जिया जी बोले कि ये फोटो आपके पास कैसे है? तो पंडित जी बोले ये तो हम इन्हीं के दीक्षा लिए हुए हैं। तो बोले अच्छा आप इन्हीं की दीक्षा लिए हुए हैं, मेरी पत्नी भी इन्हीं की दीक्षा ली हुई है। पंडित जी उनको कह रहे हैं तो आप क्यों भटक रहे हैं, आप क्यों इतना ताबीज और इसमें लगे हुए हैं, आप अभी जाइए, अभी दीक्षा लीजिए। और दीक्षा लेते ही आपकी सारी की सारी समस्याओं का विश्वास लेकिन रखना पड़ेगा, हंड्रेड परसेंट विश्वास रहेगा तो समस्याओं का समाधान नामुमकिन नहीं है, लेकिन देर से होगा, लेकिन नामुमकिन नहीं है, ज़रूर से होगा। मेरे जिया जी बीस वर्ष के बाद दीक्षा लिए दीक्षा लिए, उसके बाद देखिए, जब अपने बताते हैं ना तो लोग नहीं समझते हैं, और जब अपने समझाते हैं तो लोग नहीं समझते हैं। ऐसे ही जो आचार्य देव दयाल धाम को चले गए, एक दिन मेरे से पूछ रहे थे कि तुम्हारे जिया जी आए हैं, जमाए आए हैं, जमाई बाबू? हम बोले हाँ जमाई बाबू तो आए हैं। और वो कह रहे थे कि मछली खाऊँगा आज। तो मेरे भैया मछली, मेरे जिया जी आए थे तो बाहर मेरे, मेरा घर बहुत बड़ा है, देवघर में बहुत बड़ा आँगन है, उसमें कई लोग भी रहते हैं जो मछली मांस भी बना देते हैं। जिया जी आए तो स्टोव पे उनका मछली बनने लगा, तो मेरे जो भैया हैं वो बोले कि आप क्यों मछली खा रहे हैं, अब यहाँ तो मत खाइए। तो बोले आप ये कौन बोला है कि मुझे मछली नहीं खाना है? तो मेरे भैया उनको ये कहते हैं कि उत्तम श्रेणी का जो वैद्य है वो छाती पे बैठ के दवाई खिला देता है, यानी दीक्षा दे देता है। और मैं छोटी थी, मुझे समझ में नहीं आया कि क्या बात आचार्य देव को बताना है नहीं बताना है। मैं गई और दादा ने पूछा आज क्या हो रहा है, रोज पूछते थे आज क्या हो रहा है। मेरे पापा इतने भक्ति भावना में लीन रहते थे कि वो, मैं कहती थी आज भिंडी की सब्जी बनी है, तो पापा को जब दादा पूछते थे तो पापा कहते थे आलू बैंगन। तो दादा बोले कि कौन सही बोल रहा है, ममता सही बोल रही है कि तुम्हारे पिताजी? हम बोले मेरे हम मैं ही सही बोल रही हूँ, पिताजी इतने भाव में रहते कि उनको पता ही नहीं चलता कि नमक है कि क्या है नहीं है, जो है खा लेते हैं। एक दिन पिताजी को टेस्ट हुआ, बोले आज सदंदा आनंद बाजार में खाएंगे और ममता घर में खाएगी। पापा मेरे आनंद बाजार में खाए और मैं घर में खाई, मैं भी आनंद बाजार में ही बल्कि खाई। मेरे पिताजी को पूछा गया तो मेरे पिताजी ने बताया आनंद बाजार में उस दिन बना था सहजन की सब्जी और मेरे पापा बोले कद्दू की सब्जी और चावल खाए हो। तभी दादा समझ गए कि नहीं, सदन दा इतने भाव में रहते हैं कि भूल जाते हैं। उसी तरह जब मेरे भैया ने कहा कि उत्तम श्रेणी का वैद्य जो कलेजे पर चढ़ के दवाई खिलाता है, तो मैं ये बात दादा से कह दी जो दयाल धाम को चले गए। शाम को मुझे ये पता नहीं था कि दादा भैया की क्लास लेंगे। फिर भैया मेरे मिले, भैया को पकड़ा गया, दादा उनकी क्लास लेने लग गए कि मधु तुमको ऐसा नहीं बोलना चाहिए, वो मछली खाते हैं अगर उनको पसंद है अगर, तो तुम उनको कहीं से भी ला के खिलाओ, लेकिन उनकी मेहमान नवाजी में कोई कमी नहीं करो, उनको ज़रूर खिलाओ। उनको जब इतना स्नेह इतना प्रेम दोगे तो वो अपने आप ही छोड़ देंगे। कितनी सरल बात वो कह के गई। इसलिए कहते हैं ना, दीक्षा लेके शिक्षा धरो, आचार को करके सार, आचरणी बोध चलन से ज्ञान समंदर हो जा पार। जब आचार के सानिध्य में हम जाएंगे, उनके बोध चलन से हम लोग ऐसे ही ज्ञानी गुनी हो जाएंगे। लेकिन जाएंगे तभी ना, हम तो जाते ही नहीं हैं, हम तो देवघर पहुंचते हैं और इधर उधर घूम घाम के चौप मुड़ी खा के चले आते हैं। कितनी सुंदर बातें कही। उसके बाद जब भी मेरे जिया जी आते थे उनको विशेष मछली बना बनवा के खिलाया जाता था। और ऐसे ही एक दिन बोले क्षण भर में जिया जी ने मांस, मछली, प्याज, लहसुन छोड़ दिया। तो हम लोगों को चलना नहीं आता है, वो हम लोग को चलाने की, चलने की दिशा बताते हैं, लेकिन हम लोग को चलना नहीं आता है, हम लोग को समझना नहीं आता है। हम लोग बस बड़ी बड़ी बातें कह देते हैं, लेकिन कैसे किस बातों को कैसे चलना चाहिए ये हमको उनके सानिध्य में, Purushottam के सानिध्य में, जीवन आइडियल के सानिध्य में समझ में आता है और समझते रहते हैं। आगे भी समझने की कोशिश करेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ सभी को शिवरात्रि की ढेरों ढेरों शुभकामनाएं देते हुए सभी को मेरा बहुत बहुत जय गुरु। जय गुरु माँ।